Hey guys welcome back to my blog. आज हम बात करने वाले हैं Hyundai Verna के ना सेकंड बेस वेरिएंट के बारे में, जो कि इसका S variant होता है। ये बहुत value for money variant है भाई, मैं बता रहा हूँ आपको। तो चलिए देखते हैं कि क्या क्या चीजें प्रोवाइड करती है, कितने सारे फीचर्स इसमें आते हैं, और चलिए फटाफट से ना वीडियो शुरू करते हैं।
तो एज यूजुअल सबसे पहले ना हम की से स्टार्ट करें। देखो इस तरीके की आपको इसमें चाबी देखने को मिल जाती है, लॉक अनलॉक और होल्ड करके आप बूट रिलीज कर सकते हैं। फ्लिप की भी आपको देखने को मिलती है इसमें, आपको इसमें कीलेस एंट्री वगैरह फीचर आपको इसमें नहीं मिलता है, ठीक है। ये सेकंड बेस है तो उस हिसाब से आप जज करना कि क्या क्या फीचर्स आपको मिलते हैं क्या नहीं मिलते हैं। सामने की बात करें ना तो देखो इस तरीके की पूरी ओवरऑल इसकी लुक्स मिल जाती है, बढ़िया लगती है भाई गाड़ी। बस ना मेरे को व्हाइट कलर में उतनी ज्यादा पसंद नहीं आती, वरना ब्लैक कलर में ना बहुत ज्यादा बढ़िया लगती है भाई वरना का ये वाला वेरियंट, मजा आ जाएगा आपको, ठीक है। अब इधर बात करें तो सामने से आपको पता है कि ये वाला पूरी कनेक्टिंग आपको डीआरएल वाला लाइट मिल जाता है इसमें, ठीक है। इसमें कोई कॉस्ट कटिंग नहीं की गई है, इसमें पूरा का पूरा आपको लाइट देखने को मिलता ही मिलता है। इधर बात करें हेडलैम्प के सेटअप की बात करें तो यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर सेटअप में एलईडी देखने को मिल जाता है, और यहाँ पे अपर जो आपका है ये आपका रिफ्लेक्टर बेस्ड लाइट दिया गया है। यहाँ पे आपको हेलोजन में इंडिकेटर्स दिए गए हैं, यहाँ पे आपको एयर कर्टन्स वगैरह चीज यहाँ पे दी गई है, यूजफुल तो है। वहाँ पे देखो, देखो यहाँ से देखो टायर के पास जा रहा है, तो यहाँ पे बढ़िया एयर कर्टन्स आपको देखने को मिलते हैं। इस तरीके की आपको पियानो ब्लैक में पूरी की पूरी ग्रिल मिल जाती है भाई, बढ़िया है। सामने कोई पार्किंग सेंसर्स वगैरह चीज नहीं मिलती। बाकी जो नीचे वाली जो ये फिनिशिंग है ना ये बढ़िया लगती है भाई, मतलब काफी अच्छा लुक्स आता है। Hyundai का बड़ा सा लोगो है टू में, ये Hyundai ने चेंज कर दिया, पहले थ्री में आया करता था। देखो इस तरीके की पूरी इसकी ना प्रोफाइलिंग है, साइड प्रोफाइल है, अच्छी गाड़ी है। बस ब्लैक कलर में ना बहुत ज्यादा बेटर लगती है व्हाइट कलर के कंपेरिजन में। इधर बात करें यहाँ पे व्हील्स की साइड प्रोफाइल में, तो यहाँ पे व्हील्स देखो इसका इस तरीके के आपको सिल्वर फिनिशिंग में मिल जाते हैं। काफी सटल से व्हील्स हैं, एकदम बेसिक से। बस ये है कि भाई आपको कम से कम आपको वो स्टील रिम नहीं दिया गया भाई, अलॉय दिए गए हैं, तो अच्छी बात है कि आपको अलॉय मिलते हैं। साइज की बात करो तो one eighty five sixty five R पंद्रह इंच के आपको इस तरीके के अलॉय मिलते हैं। सामने आपको डिस्क ब्रेक दिया गया है, और पीछे बताऊं तो पीछे आपको यहाँ पे ड्रम ब्रेक्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी साइड प्रोफाइल देखो भाई कितना ज्यादा बढ़िया निकल के आ जाता है, मतलब काफी सारे कट्स एंड क्रीजेस आपको यहाँ पे दिखेंगे, और गाड़ी ना अच्छी लगती है, ऐसी नहीं कि बेकार लगती है। फीचर की बात करें तो देखो आपको यहाँ पे ना, यहाँ पे इंडिकेटर यहाँ पे नहीं दिया गया फेंडर में, अच्छी बात है। आपको ओ आर वी एम में इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। देख सकते हो इस तरीके की पूरी इसकी फिनिशिंग है। आ, अब बात कर लेते हैं ना इसकी रियर प्रोफाइल की। रियर में इस तरीके के बहुत बढ़िया वाले आपको यहाँ पे टेल लैंप्स मिल जाते हैं। ऐसा लगता नहीं है कि ये सेकंड बेस है, ऐसा लगता है कि ये टॉप वेरिएंट में ही आप खड़े हैं, टॉप वेरिएंट की वीडियो देख रहे हैं, ऐसा लगेगा आपको। बहुत बढ़िया आपकी यहाँ पे फिनिशिंग मिल जाती है। बैक से बात करूँ अगर मैं, ये देखो इस तरीके की आपकी पूरे टेल लैम्प फिनिशिंग है, काफी बढ़िया आपको यहाँ पे लाइट मिल जाते हैं, ब्रेक लाइट वगैरह देखो यहाँ पे आपको पूरी की पूरी एलईडी लाइट मिल जाएगी। यहाँ पे आपको हेलोजन बेस, आपको रिवर्स लाइट और इंडिकेटर मिल जाएंगे, पर लाइट में कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं है, बढ़िया लाइटिंग है। पीछे चार पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, बस कैमरा वगैरह इसमें आपको नहीं मिलता इस वाले वेरिएंट में। और इधर बात करें तो यहाँ पे भी देखो रिफ्लेक्टर बेस आपको यहाँ पे मिल जाता है रेड कलर का। बाकी इस तरीके की पूरी आपकी नीचे की स्प्लिट प्लेट की फिनिशिंग मिल जाती है, काफी बढ़िया लगता है भाई। और यहाँ पे देखो वरना की ब्रांडिंग वगैरह सब यहाँ पे मिलती है, Hyundai का लोगो है। अगर मैं दिखाऊं अच्छे से पीछे से तो इस तरीके की पूरी रियल इसकी लुक आ जाती है भाई, बढ़िया लगती है गाड़ी, ऐसा लगता नहीं है कि बेस मॉडल है, काफी बढ़िया इसकी फिनिशिंग है। और हाई स्टॉप टेल लैम्प यहाँ पे मिलता है, डिफॉगर भी दिया गया है, ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना मिलता है। सनरूफ वगैरह इस वाले वेरिएंट में नहीं मिलेगा, वो सब आपको ऊपर वाले वेरिएंट्स में देखने को मिलेगा। अब चलते हैं अंदर और अंदर आपको दिखाता हूँ क्या क्या चीज़ें ये अंदर प्रोवाइड करती है आपको। देखो सबसे पहले ना यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे इस तरीके का आपका पूरा का पूरा यहाँ पे डोर पैनल मिलता है। यहाँ पे अगर बात करूँ तो फैब्रिक की थोड़ी सी ऐसा लगता है कि फिनिशिंग है, पर ये प्लास्टिक है, ये भी प्लास्टिक है, ऊपर भी प्लास्टिक है, सब तरफ आपको प्लास्टिक ही प्लास्टिक देखने को मिलेगा, क्योंकि भाई ऑब्वियसली सेकंड बेस है तो ज़्यादा कुछ तो आप एक्सपेक्ट करोगे नहीं। पावर विंडो के सारे कंट्रोल्स हैं, मिरर आपको हाथ से ही फोल्ड करना पड़ेगा, कोई फोल्ड अनफोल्ड नहीं कर सकते यहाँ से, बस आप एडजस्ट कर सकते हो इलेक्ट्रॉनिकली। स्पीकर वगैरह आपको दिया जाता है, बेसिक चीज़ें। यहाँ पे आपको हाइट एडजस्टेबल सीट्स मिल जाती है, इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टमेंट आपको ऊपर वाले वेरिएंट्स में मिलेगा। तो चलो अंदर बैठ के बात करते हैं बाकी चीज़ों की। तो देखो भाई इस तरीके का आपका पूरा का पूरा इंटीरियर है। सबसे पहले मैं गाड़ी ऑन कर देता हूँ एक बार आपको दिखाने के लिए। तो देखो इस तरीके से गाड़ी ऑन होती है। भाई ये वाली डिस्प्ले ना बढ़िया लगती है, जो आपकी वेन्यू में आती है टॉप मॉडल में, वो वाली आपकी डिस्प्ले है। यहाँ पे कोई कॉस्ट कटिंग नहीं करी गई है, बढ़िया लगती है भाई यहाँ पे। और हाँ, आपको बेस वेरिएंट से ही आपको यहाँ पे ना काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे मिलते हैं, जैसे कि छः एयर बैग आपको मिलेंगे और आपको यहाँ पे ना मल्टीपल आपको इसमें भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि टीपीएमएस वगैरह भी आपको यहाँ पे मिलता है बेस वेरिएंट से ही। और ये सारे स्टैंडर्ड फीचर आपको मिलते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है भाई कि आप Hyundai ना थोड़ा सेफ्टी पे भी ध्यान दे रहा है। Thumbs up to Hyundai for providing such things. अब बात कर लेते हैं स्टीयरिंग व्हील की। देखो इस तरीके का आपका स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है। मेरे को ना ये समझ में नहीं आता कि सीधा है कि उल्टा है, ऐसे उल्टा भी करोगे तो भी सीधा ही लगता है। अगर मैं आपको करके दिखाऊँ ना, ये देखो इस तरीके से, आ, ये देखो अभी गाड़ी ये ये सीधी है स्टीयरिंग व्हील, ठीक है। अब ये ये देखो अभी भी अभी भी ऐसा लग रहा है ना सीधा है, तो थोड़ा सा ये थोड़ा सा है टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील देखने देने के चक्कर में ना थोड़ी सी गाड़ी मतलब स्टीयरिंग व्हील थोड़ी अटपटी से कर दी है, पर कोई नहीं, चलो इतना तो हम लोग कर ही लेंगे एडजस्ट, ऐसी वाली चीज़ें हैं। बस यहाँ पे थोड़े से उल्टे कंट्रोल्स हैं, यहाँ पे सारे आपको एमआईडी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं इस वाले डिस्प्ले की इधर पे, और इधर आपको सारे क्रूज कंट्रोल वगैरह। हाँ भाई क्रूज कंट्रोल मिलता है यार इस वाले वेरिएंट में, अच्छी बात है। इस वाले स्क्रीन को जो कंट्रोल करना है वो यहाँ पे आपको मिलता है, थोड़ी उल्टी टाइप की है। नॉर्मली Hyundai में ऐसा आता है कि इधर के कंट्रोल्स इधर, पर कोई नहीं, उल्टा उल्टा है चल लेगा, कोई नहीं, देख लेंगे। बाकी ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स आपको मिलते हैं, वाइपर आपको नॉर्मल वाले दिए गए हैं, कोई आपको ऑटोमेटिक फीचर उसमें नहीं मिलता है। और इधर बात करें तो डैशबोर्ड में आपको यहाँ पे भी आपको क्लॉथ फैब्रिक फिनिशिंग देखने को मिलती है, मतलब ऐसा लगता है कि फैब्रिक है पर ऐसा नहीं है। और इधर भी सेम फिनिशिंग आपको यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड करी गई है। यहाँ पे एसी के कंट्रोल्स मिलते हैं भाई, मस्त कंट्रोल्स हैं। बस यहाँ पे ना थोड़ा सा ऐसे गिमिकी टाइप का कर दिया गया कि इसी में आपके इसके भी कंट्रोल्स हो जाएंगे, इसी में एसी के, जैसे कि यहाँ पे मैं वो करूँगा ना ये वाला बटन दबा के, तो यहाँ पे आप ये वाले मीडिया के सारे कंट्रोल्स हो गए, अब इसको फिर से दबाऊंगा तो ये एसी कंट्रोल्स बन जाते हैं। तो इस तरीके से काम करा गया है, ठीक है। चलो कम से कम मैनुअल बटन्स हैं तो वो अच्छी चीज़ें हैं कि चलो मिलता है तो मिलता है, अच्छी बात है। ऐसे इस तरीके के आपके एसी कंट्रोल्स हैं, ये वाली डिस्प्ले है, एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले वायरलेस से आप चला सकते हैं, इसमें बढ़िया डिस्प्ले है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बस हाँ आपको कैमरा इंस्टॉल कराना पड़ेगा क्योंकि कैमरा इस वाले वेरिएंट में नहीं मिलता है। बाकी ये कनेक्टिंग डिस्प्ले टाइप का आपको यहाँ पे पूरा पूरा सेटअप मिल जाता है। इस तरीके का पूरा डैशबोर्ड डिजाइन है, काफ़ी बढ़िया है भाई, काफ़ी डिसेंट आपको अच्छे फीचर्स प्रोवाइड करती है। यहाँ पे आपको मैनुअल आपको I R मिलता है। अंदर की बात करें तो आपको हेलोजन में लाइट्स मिल जाते हैं, यहाँ पे सनग्लास होल्डर वगैरह कुछ नहीं मिलता है। इधर बात करें तो नॉर्मल आपको मिरर मिलता है। इधर बात करें तो आपको मिरर, भाई साहब मिरर मिलता है इसमें, जो क्रेटा टॉप मॉडल ना उसमें भी आपको यहाँ पे मिरर नहीं मिलता, नॉर्मल आपको टोल रिसीट रखने का मिलता है। तो अच्छी बात है भाई कि आपको दोनों में मिरर दिया गया है, कुछ तो अलग करा गया है मतलब वरना में, बढ़िया नाइस, अच्छी बात है। यहाँ पे देखो एसी के पूरे वेंट्स हैं, इस तरीके से कनेक्टिंग ट्रीटमेंट आपको मिलती है डैशबोर्ड में। यहाँ बात करें ग्लव बॉक्स की तो यहाँ पे आपको कूलिंग फंक्शन के साथ ग्लव बॉक्स मिलता है, अच्छी बात है वो भी। यहाँ पे देखो आर्मरेस्ट है जो कि स्लाइडेबल आपको मिलता है, और अंदर की बात करें तो आपको डिसेंट छोटा सा स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे कप अप होल्डर्स मिलते हैं छोटे छोटे, यहाँ पे आप हैंड ब्रेक वैंड ब्रेक मिलता है। <laughs> यहाँ पे आपको सिक्स स्पीड का जो क्रेटा वाला इंजन है ना वही आपको मिलता है वन पॉइंट फाइव का, मतलब मस्त इंजन है भाई, एकदम मज़ेदार इंजन है, ठीक है। हालांकि पेट्रोल वाला इंजन मिलता है, डीजल वाला नहीं, ठीक है। <laughs> इस तरीके की पूरी आपकी फिनिशिंग है। अगर सीटिंग कंफर्ट की बात करूँ ना, थोड़ा हार्ड हार्ड सीट्स है, बाकी ऐसा नहीं कि बेकार है, बढ़िया है भाई, कंफर्टेबल सीट्स है, पकड़ के आपको रखते हैं उस तरीके से है। सामने की बात मैंने सब कुछ बता दी कि क्या क्या कैसे कैसे चीज़ें प्रोवाइड करी गई है आपको। अब मैं ना रियर सीटिंग में चलता हूँ और इसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करता हूँ। ये वाली सीट मैं अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लिया हूँ। चलते हैं रियर पे और रियर पे दिखाते हैं कि रियर में किस तरीके से आपको स्पेसिंग मिलती है, क्योंकि स्पेस के मामले में ना बहुत बढ़िया गाड़ी है ये, बढ़िया आपको स्पेस प्रोवाइड करती है। पीछे एम्यूनिटीज इस तरीके के डोर पैनल्स है, सिर्फ आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। और भाई सीटिंग की क्वालिटी भाई साहब क्या ही स्पेस मिलता है भाई, मजेदार स्पेसिंग है, कोई दिक्कत नहीं है। देखो नी रूम भाई इतना ज्यादा है कि कितना ज्यादा है नी रूम, देखो बढ़िया है ना। अंडर थाई सपोर्ट भी बहुत ज्यादा आपको मिलता है यहाँ पे, देखो बहुत बढ़िया है। हेडरूम बहुत बढ़िया है। बस हाँ छः फुट के अगर आप हो तो फाइव फुट एट इंच का ड्राइवर चला रहा है, छः फुट पीछे बैठेंगे तो थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि हेड में टच हो रहा है, पर ऐसा इतना भी नहीं है दिक्कत वाली बात। पीछे दो टाइप सी के पोर्ट्स मिल जाते हैं, एसी के वेंट्स दिए गए हैं यहाँ पे। यहाँ पे कोई मैगजीन होल्डर यहाँ पे नहीं मिलता है, हालांकि इस तरफ आपको मैगजीन होल्डर दिया गया है। ये कैसे उल्टा उल्टा काम करें यार, मतलब दोनों साइड दे देना था ना, क्या दिक्कत है। चलो कोई नहीं, यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आपको एक चीज़ अच्छी मिलती है कि आपको यहाँ पे आर्मरेस्ट दिया गया है इस वाले वेरिएंट से, और पीछे आपको तीन हेडरेस्ट नहीं मिलते, दो आपको हेडरेस्ट मिलते हैं, पीछे बीच में कुछ नहीं, खाली खाली सा चीज़ है। इधर बात करें तो आपको हेलोजन लाइट्स मिल जाते हैं, ऊपर यहाँ पे आपको इस तरीके के ग्रैब हैंडल्स मिलते हैं। तो ये था भाई पूरा रियर से जो भी इसका मैंने आपको दिखा दिया क्या क्या चीज़ें कैसे कैसे प्रोवाइड करी गई है। फटाफट से ना बूट में चलते हैं, मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, फटाक से इसका बूट दिखाते हैं। इस तरीके का आपको इतना जाइगेंटिक सा बूट है ना, आप देखोगे भाई आप बंदा सुला सकते हो इसमें, इतना ज़्यादा आपको बूट स्पेस मिलता है। हालांकि इसमें लाइट वगैरह नहीं मिलता है, बहुत बड़ा बूट स्पेस है भाई, बहुत बड़ा। कितने लीटर्स का मैं यहाँ पे डिस्प्ले कर दूंगा। और यहाँ पे इस तरीके के आपके यहाँ पे साइज मिलता है जो कि है पंद्रह इंच का स्टील रिम। तो थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग तो सब ब्रांड करते हैं यहाँ पे। इस तरीके से पूरी इसकी रियर लुक है, लाइट वाइट देख लो भाई, मस्त लग रही है ना, एकदम मजा आ जा रहा है। बाकी तो मैंने सब कुछ आपको इन्फॉर्मेशन बता दी है, ठीक है, इसके बारे में। वरना एस वेरिएंट है ये, सेकंड बेस, याद रखना। अब चलिए इसकी बात करते हैं कंक्लूजन की और प्राइसिंग की। देखो भाई कंक्लूजन की बात करो ना तो बहुत बढ़िया आपको यहाँ पे इंजन मिलता है, उस हिसाब से गाड़ी बढ़िया है। हाँ ब्लैक कलर में जरूर लेना गाड़ी, व्हाइट कलर में उतनी ज्यादा अच्छी नहीं लगती वरना। और पावर स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो सेम क्रेटा वाला आपको पावर स्पेसिफिकेशन मिलता है, एक सौ तेरह बी एच पी और one forty three newton metre का आपको टॉर्क मिलता है। बढ़िया इंजन है भाई, क्रेटा वाला इंजन आपको मिलता है। साथ ही साथ आपको सिडैन वाले लुक्स मिल जाते हैं, तो पावरफुल है गाड़ी, बढ़िया है। तो प्राइसिंग की बात करूँ ना तो ये आपको ऑन रोड रायपुर में पड़ेगा भाई तेरह लाख पचहत्तर हजार का, मतलब समझ गए ना आप, thirteen lakh seventy five thousand का आपको ऑन रोड रायपुर में पड़ेगा भाई। उस हिसाब से देखें ना तो काफी ज्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है भाई, मजेदार है। तो आपको कैसा लगा ये वाला वीडियो। अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कर देना, वीडियो को सब्सक्राइब कर देना चैनल को। हम मिलते हैं ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।